पाल बड़े रिकौर्डदस है और यह हर महिने मोटो कॉरफ अचीब करता यह यह नंबर जो मैं बता रहा हूं यह है सेल Hero Moto Corp के Hero Splendor की है जी या दोस्तो Hero Splendor हर महिने इतने unit sale होते है और इसलिए India का number one product हो जाता है number one product होने के लिए value देनी पड़ती है लोगों को और Hero Moto Corp पो ये value देता आया है नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है Shubham 2022 edition में company ने क्या-क्या बदलाओ की है ये सारी चीज़ें मैं बताने वाला हूँ तो आईए दोस्तों ये वीडियो देखते हैं बात सबसे पहले करते हैं कि क्या-क्या changes किये गए है changes भी और साथ में और भी detail में वाकी सारी चीज़ों पर हम बात करते रहेंगे वहीं अगर मैं friend की बात करूँ तो friend पर भी आपको graphics देखने को मिल जाते हैं इसके अलावा क्या है कि यहां पर HIPL दिया गया है अब बैया कि यह क्या है high intensity positional lamp दिया गया है जिससे क्या है न कि आजकल जो यूद को LED बहुत ज़्यादा पसंद आता है तो क्या है कि company वो चीज़ भी लेकर आ चुकी है जैसे आप ignition on करेंगे और bike start करेंगे तो वहाँ पर एक light की strip दी गई है जो इसको HIPL बोला जा रहा है वो light वहाँ पर जलने लगती है जिसे कहना कि और भी खुबसूरत हो जाती है वहीं जो traditional जो hero motor corp अपनी headlight यूज करता आया है इस प्रेंडर में वो चीज़ देखने को मिल जाती है हेलोजन वेल्प के साथ में आ जाता है ब्रेकिंग की बात करी जाए तो 130 mm की drum brake मिल जाती है फ्रेंट और रियर पर वहीं IBS braking system दिया गया है integrated braking system आ जाता है जिससे कहाना कि अगर आप रियर ब्रेक यूज करते हो तो फ्रेंड ब्रेक भी साथ में लगती है जिससे क्या safety और enhance हो जाती है बढ़ जाती है जिससे क्या controlling और balancing बहतर रहती है और इसके ठोने के chances कम रहते हैं तो ये तो बात हो गई इसके friend portion की अब बात करते हैं इसके side portion की तो देखे side portion पे अगर हम जाते हैं तो यहाँ पर क्याना आप देखेंगे अब इसका fuel tank और भी attractive नजार आता है यहाँ पर इसके fuel tank पे 3D में hero की bedging देखने को मिल जाती है और वहीं जो logo है वो भी 3D में दिया गया है जिससे किया है न कि bike और ज्यादा खुबसूरत हो जाती है और good looking हो जाती है road presence अच्छा मिलता है वहीं fuel tank capacity की बात की जाए तो 9.8 liter का यहाँ पर fuel tank capacity मिल जाती है seat लंबी सी आ जाती है cushion quality भी अच्छी है कि दो लोग आराम से यहाँ पर bed पाएंगे जो classical यहाँ पर gabriel है वो देखने को मिल जाता है जहाँ पर क्याना लोग सामान वगएरा यहाँ पर रख देते हैं और बान लेते हैं तो वो चीज यहाँ पर देखने को मिल जाती है बाकी मैं थोड़ा सा यहाँ पर bed के भी दिखा देता हूँ यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा 785 mm की seat height मिल जाती है और ground clearance दिया गया है 165 mm का तो seat height हमेशा जो इसकी spender की पहचान रही है कि कम height वाले लोग भी आराम से बैठ सके इस हिसाब से इसको design किया गया है तो यहाँ पर क्या है ना कि मेरे दोनों पैर आराम से लग जाते हैं यानि मेरी height 59 है मेरी height से थोड़ा से कम वाला भी होगा तो आराम से यहाँ पर बैठ पाएगा 165 mm की ground clearance दिया गया है वहीं जो इसका यहाँ पर exhaust है उसके उपर यहाँ पर कंपनी ने क्रोम का treatment किया है रियर पर 5-way adjustable absorber देखने को मिल जाते हैं वागी कुछ ऐसा यहाँ पर पाउचर आएगा रियर की बात करें तो यहाँ पर आराम से दूसरा इंसान बैठ पाएगा अगर उससे हल्दी भी होगा तब भी आराम से दो लोग यहाँ पर बैठ सकेंगे तो इंजन के अगर मैं बात करूं तो इसमें वहीं इंजन दिया गया है लेकिन क्या है कि पहले से और ज्यादा बहतर हो जाता है 97.2 cc का इंजन मिल जाता है जो कि power produce करता है 7.9 bhp के और टॉर्क मिल ज करती है कि इसका माइले 71 kmpl का मिल जाता है के लावा क्याना कि फ्यूल को सेव करने के लिए इसमें i3s टेकनलोजी भी दी गई है अब यह यह i3s टेकनलोजी क्या है कि i3s का मतलब यह जैसे आप ट्राफिक में होते हो और कहीं भी बाइक रोग देते हो तो इस पर थोड़े कि फ्यूल बसता है और खास तोर पर जब आप रेड लाइट पर खड़े होते हो तो आटोमेटिक बंद हो जाता तो यानि यह स्मार्टली यह काम करती है तो इस बाइक को और भी एडवांस बनाया गया है तो जैसे यह स्मार्टली काम करती है 13 sensor दिये गया है जैसा मैंने अ स्मार्टल ऑचानक खिज जाता है जिससे के बाइक घूम जाती है तो क्या है कि यहां पर वो चीज नहीं होगी है और भाइक ऑटमेटिक बंद हो जाएगी से क्याना कि सेफटी मिल जाती है इसके साहत पर और दिया गया है कि जैसे इसमें यह साइड़ इस्टैंड लगा हो इंडिकेटर देखने को मिल जाएगा कि साइड स्टैंड लगा हुआ है तो यहां पर कहना कि कमपनी ने सेफटी को लेकर काफी काम किया है जो इस बाइक में मेजर अपडेट किया गया है 2022 एडिशन में जो इस बाइक को बनाता है एक्सटेक तो उसके बारे में बात करते हैं ल ellas बात करने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि समय मुबाइल चारजर भी मिल जाता है इस से की है ना on board आप मोबाइल बी करसे लिए ऐस्बी के लिए लगा सकते on board यह बड़े से Fond company ने यूज की हैं यहां पर क्या है कि इधर यहां पर speedometer आ जाता है माई हिरो लिखे हो रहा है ट्रिप A, ट्रिप B का देखने को मिल जाता है साथ में यह auto meter आ रहा speedometer दिया गया है dish a lie आपको fuel indicator देखने को मिल जाता है average किलो मीटर पर लीटर कितना दे रही है यह भी देखने को मिल जाता यानि यहां पर आपको रियल माइलेस देखने को मिल जाता है यह चीज काफी अच्छी हो जाती इसके लिए किया है कि आप इस बाइक को ब्लुटूथ से भी कनेक्ट कर पाते हो जहां पर क्याना कि कॉल एसमेस अलर्ट मिसकॉल एलर्ट जैसे फीचर देखने को मिल जाते हैं साथ में की बैटरी मुबाइल में बैटरी कितनी है इस तरह के फीचर भी यहां पर कंपनी ने दिये हैं तो बाइक काफी ज्यादा एड़ांस हो जाती है यहां पर आप देखेंगे साइड स्टैंड लग चैली रखा गया है 73,928 रुपीज वहीं अगर कलर उप्षन की बात करें तो इसमें एक से एक बढ़कर कलर दिये गए हैं टोटल चार कलर का उप्षन मिल जाता है जो कि सारे ही कलर आपको ने देखने को मिल जाते हैं इसमें वाइट कलर का भी ऑप्षन दिया गया है जो कि मेरा फेवरेट कलर हो जाता है पियल वाइट आ जाता है और इसके उपर भी ग्रैफिक्स यूज़ किये गए है इसके अलामा टोरनाडो ग्रे कलर भी आ जाता है जो कि ये भी काफी यूनिक कलर हो जाता है इसके अलामा कैनवास ब्लैक आ जाता है स्पार्कलिंग बेटा ब्लू कलर भी दिया गया है तो ये चार कलर का आप्शन मिल जाता है इतनी सारी चीजों के साथ साथ कमपनी फाइव येर की वारंटी भी देती है बाइक को हमने चला कर भी देखा था तो इसका इंजन और भी पहले से ज्यादा स्मूथ मुझे लगा और काफी रिफाइन लगा मैंने इस बाइक को 80 तो 90 किलो मेटर परार की स्पीड वे भी चलाया काफी एंजॉय किया हमने इस बाइक के राइड में देखे हिरो स्प्लेंडर की किसी भी परिचे की महताज नहीं है यह मोटर साइकल दसकों से इंडियन मार्केट में अपना कबजा बनाए हुए है और कबजा बनाके रखने में बहुत मेहनत करनी पड़ती है या फिर एक वैल्यू प्रोवाइड करनी पड़ती है कस्टमर को और हिरो मोटो कौर पर इस मामले में बहुत आगे रहा है इसलिए हिरो का स्प्लेंडर कई दसकों से नंबर वन की पोजिशन पे बना हुआ है मोटर साइकल में या इंडिया के टूविलर सेल में नंबर वन पे बना हुआ है रीसल वैल्यू भी अच्छी मिल जाती है उसके बात कि कंपनी टाइम टू टाइम अपडेट करती रहती और आप फाइनली यहां एक्सटेक में भी कंपनी अपडेट लेकर आ चुकी है मैंने बाइक के बारे में बताया आपने डिजिटली पूरी इंफॉर्मेशन ली आप भी चाहें तो इस बाइक की टेस्ट राइड ले का बहुत बहुत धन्माद